bihar vidhan sabha chunav के तीनों चरण के मतदान अब खत्म हो चुके हैं। आपको बता दें कि बिहार विधानसभा चुनाव के पहले चरण का मतदान अट्ठाईस अक्टूबर को हुआ, तो दूसरे चरण का मतदान तीन नवंबर और तीसरे और आखिरी चरण का मतदान सात नवंबर को संपन्न हुआ। तो वहीं अब आपको बता दें कि बिहार विधानसभा चुनाव के नतीजे जो हैं वो आने वाले दस नवंबर को घोषित किए जाएंगे और उसी दिन पता चलेगा कि बिहार में सरकार किसकी बनेगी। लेकिन इससे पूर्व RJD के एम एल सी सुनील कुमार सिंह ने गंभीर आरोप लगाए हैं। जी आपको बता दें कि RJD के एम एल सी सुनील कुमार सिंह ने आरोप लगाया है कि nitish kumar के कुछ भ्रष्ट अधिकारी EVM के साथ हेरफेर कर सकते हैं। ऐसे में RJD के उम्मीदवार, प्रत्याशी और कार्यकर्ता सावधान रहें। सुनील कुमार सिंह जो कि RJD के एम एल सी हैं, उन्होंने कहा है कि RJD के सभी उम्मीदवार और कार्यकर्ताओं से अनुरोध है कि कल हुए एग्जिट पोल के मद्देनजर nitish kumar की पापी सरकार के कुछ एक भ्रष्ट पदाधिकारी स्ट्रांग रूम में रखे हुए EVM में फेरबदल करने की कोशिश कर सकते हैं। आप पूर्व से ही जानते हैं बिहार का चूहा भी बड़ा खतरनाक है, जिसके ऊपर तटबंधों को तोड़ने से लेकर थाना में रखे शराब पीने का आरोप लग चुका है। ऐसे में स्ट्रांग रूम में आदमी की कौन कहे, चूहा भी घुसने नहीं देना है। बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर कई चैनलों का भी एग्जिट पोल आया था, जिसमें महागठबंधन को सरकार बनाने के करीब बताया जा रहा है। ये अनुमान के मुताबिक हो रहा है। वहीं आपको बता दें कि RJD के एम एल सी जो सुनील कुमार सिंह हैं, उन्होंने गंभीर आरोप लगा दिया है nitish kumar की सरकार पर और नीतीश सरकार पर हमला बोलते हुए उन्होंने कहा है कि EVM में फेरबदल हो सकता है, इसीलिए RJD के सभी प्रत्याशी और कार्यकर्ता अलर्ट रहे। Nation News की रिपोर्ट।